प्छी तो बड़ा के लास्त क्लास में त्यक्स आप लपार स्निकंडॉक्टर प insider नोट पर स्निक और से समिस्थी देटी कैले की तो लोप की जायए अपननी तो योवह किंव स पियुआ की इप two types N type semiconductor and T type semiconductor तो इस वीडियो में हम परते है N type semiconductor what is this N type semiconductor तो semiconductor एक basic semiconductor लेते हैं suppose semiconductor में बता है silicon तो silicon हमें पता है इसका 284 valence electronics 4 it belongs to group 4A or P block or group 14 okay यह portion है according to model predictable it is group 14 it is group 4A present it's a tetravalent atom suppose this is silicon okay silicon का 4 valence electron तो यहाँ पर एक valence electron 2, 3, 4 यह 4 valence electron फिर यहाँ पर silicon मैं एक दिखाता हो यहाँ पर silicon दिखाता हूँ यहाँ पर silicon दिखाता हूँ यहाँ पर यह सिलिकन का यह वैलन दिखाता हूँ तो सर यह वन टूमच जर्बर यह वन टूमनंट फिर इस चार पर यह होगा सिलिकन है यह यह सिलिकन का यह यह सिलिकन का यह यह को बढ़ने अच्छा दो इस फॉर यह को बने वॉन एलक्तोन में आपके तो आपस अधर इसके साथ ऐसे इसके साथ पॉर्ड होतर दाएंगा अपने नेफिंग के साथ ऊपने को बना देता है अगर हम सब्सक्राइं इसमें फॉराइल सब्स्टांस की स्ब्सक्राइब मिला दते हैं तो इस मिला दते हैं इंपुरिटिस करते हैं क्या होता है यह ग्रूप ऐलिमेंट्स लगतन होता है और इनका वालज लट्रोना 4 तो जब गुरूफ 5A के साथ गुरूफ 4A को डोपिंग कर देते हैं ठीक है इसमें इसको डोप कर देंगे मिला देंगे मतलब सिलीकन में सफोस्फोर स्यारेथ करेंगे तो क्या होता है रहों सब्सक्राだ यहां पर इसमें आड कर देंगे तो फॉस्फोरस विल अप फॉस्फोरस सपोज सिलिकन में आड कर दें तो फॉस्फोरस इसमें आड के तो फॉस्फोरस विल अकुपाई सम अप दी लैटिस साइट्स अप दी सलिकन सिलिकन के क्रिस्टल में वह कुछ लैटिस साइट्स को अक और ये एक हो गया 5 यहाँ पर दिखा रहा है तो अभी को होता है दिखो यह इसके साथ bonding um स्वांडिंग नोंगे इस एलेक्ट्रोन के साथ बांड हो गया ये इस दॉक्त हरो गया ये इस पिल घ्स प्र्ट जो यह हमारा free electron होगा, this is free electron, okay, तो यह होगया free electron, और इसी के वज़े से, इस का, इसी के वज़े से, इसका conductivity increase होगा, because of this particular doping, when group 4a element, when group 4a, जब group 4a element को doped करते हैं, group 5a element के साथ, then due to free electrons, इस free electrons के वज़े से, conductivity of this type of semiconductor increases, conductivity of this type of semiconductor क्या होगा है, increase कर दाता है, and this increase in conductivity is because of free electrons, free electrons के वज़े से, and electrons is negatively charged, electrons is negatively charged, therefore, it is called as N-type semiconductor, इसलिए इसको बोलते हैं, N-type semiconductor, और, it is also called as electron rich, क्योंकि यहाँ पे एक electron extra है, this is also called as electron rich, because of this extra electron, इसलिए इसको बोलते हैं, N-type semiconductor, और electron rich semiconductor, तो मैं फिर से explain कर दाता हूँ, जो मैं प्योर से मिकंड़क्टर होता है, suppose pure sleep semiconductor है, ऐसे silicon था, यहाँ पे silicon था, यहाँ पे silicon, यहाँ पे मैं ऐसा लिखा रहा है, ऐसे silicon है, तो इसका वालेंस यहां पर एक दो तीन चार्ट इसका वन टू थी फोर इसका वन टू थी फोर यहां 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 तो यह इसके साथ कोवलेंट बॉनिंग कर रहे हैं यह अबने मुट से यहांके वह एयारम हो आई ए आधु है। कि preparation नाभी इंभू से कशनों से विखें और आगी पैभने इसा से कन्न जाते हुआ है। मैं के समय की जाता है जाता है çalış कование ऑन है इसंतों ऑ से क्शते हैं जाता है जाता है है। therefore it is n-type sending conductor, तो you have to draw this diagram, इस diagram को draw करना, इस portion को draw करना, इसको draw करो, फिर में explain करता हूँ, पहरे इसको draw करो, फिर में इसको statement लिका लेता हूँ, इसको draw करता हूँ, ड्राउ कर दिये, अभी देखो, क्या होता है, देखो, statement लिखेंगे, first point लिखेंगे, when, when, group 4A elements, 4A लिख सकते हो, या group 14 elements, 4A भी लिख सकते हो या, 14 elements लिख सकते हो, हम group 4A लेके बोला करेंगे, तो when group 4A elements, elements is doped, D, O, P, D, O, P, यानि, mixed with the elements of group 5, 5A, ठीक है, when group 4A element is doped with, with the elements of group 5A, then, some of the lattice sites, is occupied by group 5A elements, some of the lattice sites, is occupied by group 5A elements, okay, full stop, second line लिखेंगे, second point लिखेंगे, 4 out of 5 electrons, 4 out of 5 electrons, 4 out of 5 electrons, of phosphorus, जो 5A, यहां पर bracket में लिखेंगे देना, ऐसे bracket में लिखेंगे देना, group 5A element, 5A element, ऐसे, 4 out of 5 valence electron, of phosphorus, bracket में लिखेंगे देना, group 5A element, is covalent bonded, is covalent bonded, with silicon, sorry, is covalent bonded, with the 4 valence electron, of silicon, bracket में लिखेंगे, group 4A element, bracket में लिखेंगे, group 4A element, and one valence electron, of phosphorus, is left, non-bonded, and one valence electron, of phosphorus, is left, non-bonded, this valence electron, is known as, this non-bonded electron, third point, this non-bonded electron, is known as, free electron, this non-bonded electron, is known as, free electron, and, because of this, free electrons, it increases the conductivity, of this semiconductor it increases the conductivity of the semiconductor and therefore it is known as n-type semiconductor or it is also known as electron reach semiconductor तो मैंने एक इसमें मैंने दोपिंग सिर्फ एक आटम के दिखाया है ऐसा नहीं कि सिर्फ एक आटम होता है ऐसा बहुत लाखो आटम्स को आट के जाता है तो जाके ऐसे से बहुत सारे रोटम होते हैं सब्स्क्राइ तो इए बोटम है तो यह पॉशन है वह तो यह पॉशन है यह पॉर्शन है इस एक नएक शोपिंग्टा रिच्ट झालीच्छ्टर तो इन ने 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 लिए बीड़ाओ बादी P-type semi-kelektर तो ने स्रूड इन स्रूज है थां क्यू